FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी डिश है पंजाबी चिकन। तो पंजाबी चिकन बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है आधा किलो चिकन और उसको अच्छे से वॉश कर लिया है। अब हम उसको मैरिनेट कर लेंगे। तो उसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी, नमक स्वादानुसार, जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चम्मच, आधे नींबू का रस और दो छोटी चम्मच तेल डाल देंगे और उसको हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको दो से तीन घंटे के लिए ढक के मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। मसाला बनाने के लिए चाहिए अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, दो बड़े प्याज और एक टोमेटो। खड़े मसालों में चाहिए दालचीनी, ब्लैक पेपर, लौंग, इलायची, स्टारफूल और तेज़पत्ता। अब हम चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो से तीन घंटे के बाद। तो यहाँ पे हाई फ्लेम पे हमको चिकन को फ्राई करना है। चिकन को हमें यहाँ पे फ्लेश फ्राई करना है। उससे क्या होगा कि ऊपर से चिकन पक जाएगा और अंदर से अनकुक रहेगा और फ्राई करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इस तरह से हम पूरा चिकन फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के लिए यहाँ पे दो से तीन मिनट लगते हैं। हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। अब हम मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे दो चम्मच तेल डाला है, उसमें डाल देंगे खड़े मसाले। फिर हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, लहसुन और अदरक, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसमें डाल देंगे प्याज और प्याज को जल्दी पकने के लिए हम उसमें नमक ऐड करेंगे थोड़ा सा। और जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाए तो उसमें हम टोमेटो डाल देंगे। टोमेटो को अच्छे से सॉफ्ट होने तक पकाना है। ये मसाला पकने के लिए तीन से चार मिनट लगते हैं। इसमें डाल देंगे हरा धनिया और जब ये मिक्सचर ठंडा हो जाए तो इसमें मिक्सी में इसकी अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। अब एक बड़े बर्तन में यहाँ पे मैंने दो चम्मच तेल लिया है और एक छोटी चम्मच घी। उसमें डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी छोटी चम्मच हल्दी। इसको मिक्स कर लेंगे और उसमें टमाटर और प्याज की पेस्ट डाल देंगे। दो से तीन मिनट के लिए इसको पकने देंगे। फिर इसमें डाल देंगे चिकन फ्राई किया हुआ। इसको एक मिनट के लिए इसमें पकाना है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे नमक और पानी। यहाँ पे मैंने दो कप पानी यूज़ किया है।
और इसको हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक के पकने देंगे। लास्ट में डाल देंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी। पंद्रह से बीस मिनट के लिए पक गया है चिकन। यहाँ पे चिकन पक गया है पंद्रह से बीस मिनट के बाद। देखो साइड से ऑयल भी सेपरेट हो गया है। अब डाल देंगे हरा धनिया। यहाँ पे हमारा पंजाबी चिकन बन के एकदम रेडी है। देखो अंदर से भी चिकन बहुत अच्छे से पक गया है। तो आप ये रोटी और राइस के साथ खा सकते हो। So thanks for watching my recipe.